Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर नंबर सिक्स को स्टार्ट किया था, जिसमें हमने ट्वेंटी क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए थे। कुंभलगढ़ दुर्ग तक हमने कर लिया था। तो चलिए उसके आगे स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, करिएगा। और क्या करना है आपको, वीडियो को लाइक करना है और उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, जिससे सभी इसका लाभ उठा सकें। तो यहाँ हम बिल्कुल free में ही यूट्यूब पर बिल्कुल free में क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वो कर रहे हैं। चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन होते हैं सभी यहाँ पर लाए जाते हैं। तो क्वेश्चन 21 है, देखिए लास्ट एक क्वेश्चन रह गया था कुंभलगढ़ का। वो अबुल फजल ने कुंभलगढ़ की ऊंचाई पर क्या लिखा, तो ये पूछा जा सकता है, तो इसे भी मैंने शामिल किया है। यह इतनी बुलंदी पर बना है कि नीचे से यदि ऊपर देखते हैं तो सिर से पगड़ी गिर जाती है, ऐसा लगता है कुंभलगढ़ की ऊंचाई को देखकर। कौन कहते हैं? अबुल फजल कहते हैं। और कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में हमने देखा था कि यह दुर्ग जो है वह कहाँ पर स्थित है, राजसमंद जिले में स्थित है। और इसे जो इसके प्रमुख शिल्पी थे वो कौन थे, मंडन थे। यहाँ पर हमने लास्ट वीडियो में ही ये चीज देखी थी कि महाराणा प्रताप जो थे उनका जन्म हुआ था इस दुर्ग में। जो राणा उदय सिंह थे उनका राज्याभिषेक हुआ था, ठीक है। और यहीं पर ऊपरी छोर जो है कुंभलगढ़ के, वहां पर जो निवास स्थान है जिसे कटारगढ़ कहते हैं, वो किसका निवास है, राणा कुंभा का, ठीक है। राणा कुंभा वहां रहते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन 22। तो छोटी छोटी सी ये जो बातें होते हैं ये सभी कुछ याद रखिएगा, क्वेश्चन में पूछी जाएगी। radthambore दुर्ग कहाँ स्थित है? तो अब हम radthambore दुर्ग के बारे में देखेंगे। यह दुर्ग जो है वह सवाई माधोपुर में स्थित है। क्वेश्चन 23, radthambore दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? radthambore दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? जहां महाराणा कुंभा ने कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, radthambore दुर्ग का निर्माण करने वाले अजमेर के चौहान शासक थे, ठीक है। अजमेर के चौहान शासकों के द्वारा radthambore दुर्ग का निर्माण करवाया गया था। radthambore दुर्ग किस प्रकार का दुर्ग है? radthambore दुर्ग किस प्रकार का दुर्ग है? तो यह एक गिरी दुर्ग है, वन दुर्ग है, ठीक है। तो गिरी दुर्ग और वन दुर्ग क्या होते हैं ये हम लोग बिल्कुल लास्ट वीडियो में कर चुके हैं, आप लोग बहुत अच्छे से उसको देखिएगा। यह दुर्ग बख्तरबंद है, यह किसने कहा? तो radthambore दुर्ग के बारे में यह किसने कहा कि यह दुर्ग बख्तरबंद है? तो यह कहा था अबुल फजल ने। अबुल फजल ने क्या कहा था radthambore दुर्ग के बारे में कि यह दुर्ग जो है वह बख्तरबंद है। और अबुल फजल ने ही कुंभलगढ़ की ऊंचाई को देखकर क्या कहा था कि इसे देखकर ऐसे लगता है जैसे कि ऊपर सिर से पगड़ी जो है वह गिर जाती है, ठीक है, यह क्योंकि यह इतनी ज्यादा बुलंदी पर बना हुआ है।
रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने कब आक्रमण किया था? रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा आक्रमण कब किया गया था? तो 1301 ईस्वी में राणा हमीर देव चौहान के समय रणथंभौर दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था। तो ये सभी क्वेश्चन जो है वो आप लोगों के लिए रिवीजन है। बत्तीस खंभों की छतरी, पीर सदरुद्दीन की दरगाह, गणेश मंदिर कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर यदि पूछ लिया जाए कि बत्तीस खंभों की छतरी जो है वह कहाँ स्थित है, ये पता होना चाहिए। या पीर सदरुद्दीन की दरगाह जो है वह कहाँ स्थित है, ठीक है, ये एक एक पूछ लिया जाए। या गणेश मंदिर कहाँ है, याद रखना है रणथंभौर में है यह, और रणथंभौर दुर्ग जो है उस परिसर में है, और रणथंभौर दुर्ग कहाँ है, सवाई माधोपुर में, ठीक है, याद रखिएगा। सिवाना दुर्ग किस जिले में है? देखिए कहीं सिवाना लिखते हैं, कहीं शिवाना लिखते हैं, ठीक है। शिवाना दुर्ग किस जिले में स्थित है? तो यह बाड़मेर जिले में स्थित है। शिवाना दुर्ग जो है वह कहाँ स्थित है? बाड़मेर जिले में स्थित है। और यहाँ पर भी अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है 1311 ईस्वी में, या 1310 भी लिखा मिल जाता है, जब कान्हड़ देव का समय था, ठीक है। नेक्स्ट है शिवाना दुर्ग की स्थापना किसने की? शिवाना दुर्ग की स्थापना जो है वह किसने की थी? तो नौ सौ चौवन ईस्वी में परमार वंशीय वीर नारायण ने की थी। नौ सौ चौवन ईस्वी में परमार वंशीय वीर नारायण जी ने शिवाना दुर्ग की स्थापना की थी, ठीक है। तो अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं कुंभलगढ़ दुर्ग, उसकी स्थापना जो है वह किसने बनवाया था? वह बनवाया था प्रमुख शिल्पी जो थे वो मंडन थे, महाराणा कुंभा के द्वारा बनवाया गया था। उसके बाद हमने देखा रणथंभौर दुर्ग, वह किसने बनवाया था? अजमेर के चौहान शासकों ने बनवाया था, ठीक है। और अब हमने देखा शिवाना दुर्ग, यह बनवाया परमार शासकों ने, जिसमें वीर नारायण का नाम है। अलाउद्दीन खिलजी ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण कब किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने शिवाना दुर्ग पर आक्रमण कब किया था? तो मैंने आपको बताया था 1310 या 1311 ईस्वी में, ठीक है। तो इस बुक में आपके 1310 ईस्वी लिखा हुआ है, ठीक है। 1311 जो है वह भी आप याद रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी के काल में शिवाना दुर्ग पर कौन शासन कर रहा था? तो उस समय शासन जो है वह कान्हड़ देव के भतीजे शीतल देव जो है वह यहाँ पर शासन कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 32 है, मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा है? मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली जो है वह कौन सा दुर्ग रहा है? तो वह रहा है शिवाना दुर्ग, ठीक है। याद रखना शिवाना दुर्ग जो है वह मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली रहा है। और लास्ट वीडियो में हमने देखा कि मेवाड़ के राजाओं की संकटकालीन राजधानी या शरण स्थली कौन सा दुर्ग रहा है। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से याद रखी है इस बात को कि वह रहा था कुंभलगढ़ का दुर्ग, जो कि कहाँ पर है? राजसमंद जिले में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन 33, किसने गिरी सुमेल के युद्ध के बाद शेरशाह सूरी की सेना का पीछा किया और पीछा किए जाने पर शिवाना दुर्ग में आश्रय लिया, क्योंकि मारवाड़ के राजाओं की शरण स्थली कहा जाता है शिवाना दुर्ग को। तो यहाँ राव मालदेव ने, राव मालदेव ने गिरी सुमेल के युद्ध के बाद यहाँ आश्रय लिया था। किसमें? शिवाना दुर्ग में। तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी में है, देखिए दो तारागढ़ दुर्ग हैं, एक तो बूंदी में है, दूसरा अजमेर में है। यहाँ पर जो बूंदी में तारागढ़ दुर्ग है, इसका निर्माण किसने करवाया? तो राव बर सिंह ने तारागढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, जो कि बूंदी में है। नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? नाहरगढ़ का किला कहाँ स्थित है? तो यह किला जयपुर जिले में स्थित है। किस किले को सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं? तो ठीक है, नाहरगढ़ का जो, जो किला है उसको सुदर्शनगढ़ भी कहते हैं। ठीक है, पूछा जा सकता है सुदर्शनगढ़ का किला जो है वह कहाँ है? तो याद रखिएगा जयपुर में, और इसे ही नाहरगढ़ का किला कहा जाता है। किस दुर्ग को गढ़ बीटली तथा अजय मेरू भी कहते हैं? ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जब दो दुर्ग आ जाते हैं, तारागढ़ दुर्ग जो है अजमेर या बूंदी, तो कंफ्यूजन रहता है। तो यहाँ पर जो राव बरसिंह ने जो तारागढ़ दुर्ग का निर्माण कराया था बूंदी में, वह वाला नहीं आएगा, यहाँ आएगा तारागढ़ दुर्ग जो अजमेर में है। इसे कहा जाता है गढ़ बीटली या अजय मेरू। ठीक है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 38, कर्नल टॉड के अनुसार तारागढ़ जो अजमेर में है इसका निर्माण किसने करवाया? तो कर्नल टॉड के अनुसार तारागढ़ अजमेर में जो है इसका निर्माण चौहान शासक अजय पाल ने करवाया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन 39, तारागढ़ दुर्ग जो कि अजमेर में है इसमें कितने विशाल बुर्ज हैं? तो इसमें है 14 बुर्ज। ठीक है, कितने हैं? 14 बुर्ज। क्वेश्चन 40 है, किस दुर्ग को देखकर गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक ने कहा ओ दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर? तो वह दुर्ग है तारागढ़ जो कि अजमेर में है। 1832 ईस्वी में जनरल विलियम बेंटिंक जो है उन्होंने कहा था इस दुर्ग को देखकर कि ओ दुनिया का दूसरा जिब्राल्टर। ठीक है, किस दुर्ग को देखकर कहा था? वो दुर्ग जो कि अजमेर में है तारागढ़, जिसे गढ़ बीटली अजय मेरू दुर्ग भी कहते हैं। ठीक है, और एक और दुर्ग है तारागढ़ दुर्ग जो कि बूंदी में है, उस दुर्ग को याद रखिएगा कि वो उस दुर्ग का निर्माण जो है वो राव बरसिंह ने करवाया था। तो यहाँ पर ये जो लाइन है ये अजमेर के तारागढ़ दुर्ग के लिए कही गई थी। तो आज हम यहीं तक करेंगे और आज हमने 40 क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने कुंभलगढ़ का दुर्ग, रणथंभौर का दुर्ग और शिवाना का दुर्ग, ठीक है, तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी में है और उसके बाद तारागढ़ दुर्ग जो अजमेर में है, यहाँ तक हमने कंप्लीट किया है। इतना जो है वो आप लोगों को याद रहना चाहिए, क्योंकि हम लोग देखिए हिंदी व्याकरण भी कर रहे हैं, ज्योग्राफी जो है उसके आपके test चल ही रहे हैं, राजस्थान का इतिहास जो है वह भी हम लोग कर रहे हैं। तो इतना सारा जो है वो आप एक साथ नहीं याद कर पाओगे, तो कम जो क्वेश्चन है उनको आप डेली के डेली याद कर लीजिए। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.